Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. कल की क्लास में मैंने आपको केवल इंट्रोडक्शन दिया कि गति क्या है, है ना। कल की क्लास में मैंने ज़्यादा इसलिए नहीं पढ़ाया कि कुछ बच्चे एब्सेंट थे, इसलिए मैंने कोई टेक्निकल चीज़ नहीं पढ़ाई। कल मैंने केवल फिलोसफिकल बातें करी और मैंने चीज़ों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया। आज चैप्टर के अंदर चलते हैं भैया। गति शुरू हो चुकी है और कल मैंने मेन चीज़ बताई थी स्थिति। क्या बताई थी? स्थिति। प्रारंभिक स्थिति को बोलते हैं एक्स जीरो, या इसको बेटा एक्स प्रारंभिक यानी एक्स आई भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक्स आई। आई इसलिए बोलते हैं क्योंकि आई फॉर इनिशियल। ये, ये वाली जलाओ बेटा, ये वाली जला दो, ये वाली, ये वाली बंद कर दो। हम्म, यस, बस ठीक है। तो एक्स आई का मतलब होता है एक्स इनिशियल। इनिशियल मतलब प्रारंभिक, इनिशियल मतलब प्रारंभिक। ये इतने स्पॉट में मुझे नहीं लिखना, इतने पे लाइट का ग्लो आ रहा है, इतने में लाइट का ग्लो है, है ना, बस इतने में नहीं लिखूँगा मैं, बाकी हर जगह नहीं नहीं नहीं, सही सही चलने दे, अरे चला दे भाई, सही है, हाँ ठीक है, बैठो। तो एक्स जीरो एक्स आई, तो भैया एक्स जीरो को मतलब प्रारंभिक स्थिति बोलते हैं और इसी को बोलते हैं एक्स आई। आई मतलब इनिशियल, आई मतलब इनिशियल। अब आप चल रहे हो जीरो से, है ना। और दूसरी स्थिति होती है एक्स फाइनल। क्या होती है? फाइनल। तो बेटा ये होती है प्रारंभिक स्थिति और ये होती है अंतिम स्थिति, ठीक है। जैसे ये सरल रेखा है, क्यों है सरल रेखा? क्योंकि हम पढ़ रहे हैं एक विमीय गति। क्या पढ़ रहे हैं? तो एक विमीय गति मतलब हम एक ही दिशा में चलेंगे, या तो हम एक्स ट्रेवल करेंगे, या हम वाई ट्रेवल करेंगे, या जेड ट्रेवल करेंगे। ट्रेवल यानी चलना। या तो हम एक्स कवर करेंगे, हम वाई कवर करेंगे, हम जेड कवर करेंगे, एक टाइम में कोई एक। जिस समय एक टाइम में दोनों चीजें कवर करेंगे तो वो हो जाएगी द्विमीय गति, जिस समय एक टाइम में तीनों कवर करेंगे वो हो जाएगी त्रिविमीय गति। तो आइए देखिए स्टार्ट करते हैं यहां से। ये है एक्स इनिशियल, एक्स आई या एक्स वन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, अलग अलग जो लेना हो लेते हैं बच्चे लोग। यहां से शुरू किया चलना अपन ने, ठीक है ना। अगर मान लो ये मूल बिंदु है तो x बराबर इस पॉइंट पे कितना होगा? जीरो। कितना होगा? जीरो। एक, दो, तीन, चार, पांच। ये आपकी फाइनल पोजीशन है। क्या है ये? फाइनल पोजीशन। समझ में आया? फाइनल पोजीशन। तो x इनिशियल है आपका x इक्वल टू जीरो, ये x इनिशियल है एक्स आई, और ये क्या है? X final. आप यहां से लेकर के यहां तक चल गए, आपकी प्रारंभिक स्थिति ये थी, आपकी अंतिम स्थिति ये है। अंतिम स्थिति और प्रारंभिक स्थिति के अंतर को बोलते हैं विस्थापन। क्या बोलते हैं? तो भैया पहला शब्द आपके सामने आ गया कि विस्थापन क्या होता है। तो विस्थापन बराबर स्थिति में परिवर्तन।
स्थिति में परिवर्तन। आई बात समझ में ना? स्थिति में परिवर्तन। बेटा पहले लिख लो, पहले सुन लो, आराम से लिख लेना। विस्थापन बराबर स्थिति में परिवर्तन। विस्थापन को कैसे शो करते हैं बेटा? एस के ऊपर वेक्टर लगाओ। सर वेक्टर क्यों लगाएँ? क्योंकि विस्थापन की एक निश्चित दिशा होती है। देखो यहाँ से यहाँ चल रहे हो ना, दिशा निश्चित है कि नहीं है, इसलिए विस्थापन कैसी राशि है? सदिश। तो एक निश्चित दिशा है और x बराबर x final minus x initial. समझ में आया? X final minus x initial, ठीक है। और इसी को बोलते हैं बेटा x में परिवर्तन। क्या बोलते हैं? जिसका नाम पड़ गया फिजिक्स में डेल्टा x। क्या पड़ गया? Delta x। Clear हुआ ना? तो s बराबर डेल्टा x, ठीक है ना? ए बातें करोगे तो बिल्कुल बातें नहीं होंगी एक भी। देखो s equal to delta x, x final x initial में जो चेंज है वो कहलाएगा डेल्टा x। और इसके ऊपर भी सदिश लगाइए, क्योंकि परिवर्तन की दिशा भी निश्चित है। परिवर्तन कहां हो रहा है? लेफ्ट से राइट, लेफ्ट से राइट। तो जहां पर दिशा फिक्स है वहां पर आपको सदिश लगाना पड़ेगा। तो एस विस्थापन बोलते हैं इसी को, इसी को स्थिति में परिवर्तन बोलते हैं। तो प्रारंभिक स्थिति, अंतिम स्थिति, और अंतिम स्थिति से लेकर प्रारंभिक स्थिति का जो परिवर्तन होता है इसको हम बोलते हैं विस्थापन। समझ में आ गया? डेल्टा एक्स ये एक सदिश राशि है। ये कैसी राशि है? सदिश राशि है। ठीक। अब जब आप चले थे तो इस समय पर टाइम कितना था? टी वन। जब आपने यात्रा स्टॉप करी टाइम कितना था? टी टू। बोलिए यस और नो। जब आप चले थे टाइम था टी वन, जब आप पहुंचे टाइम कितना हो गया? T to. तो भैया समय में भी तो परिवर्तन हुआ है। तीन बजे चले, चार बजे पहुंच गए, तो कितने समय लगा? एक घंटे। कितना घंटे लगा? एक घंटे। तो समय का परिवर्तन, बाद वाला समय माइनस पहला वाला समय, इसको क्या बोलते हैं? Delta t. मगर समय के परिवर्तन में सदिश मत लगाना, क्योंकि समय का परिवर्तन अदिश राशि। कौन सी राशि है? आई बात समझ में ना कि नहीं हुआ? हाँ, delta T, T two minus T one, clear हुआ? डेल्टा टी समय का परिवर्तन T two minus T one. अब फीलिंग को पकड़ो, देखो समय का परिवर्तन है डेल्टा टी। डेल्टा टी समय में स्थिति में होने वाला परिवर्तन कितना है? है कि नहीं है? डेल्टा टी समय में स्थिति में होने वाला परिवर्तन कितना है? Delta x. मतलब टी समय में आप डेल्टा एक्स चले जाते हो, टी सेकेंड में, डेल्टा टी सेकेंड में कितना चले जाते हो? Delta x. तो एकांक समय में कितना चलोगे, इकाई समय में कितना चलोगे, एक सेकेंड में कितना चलोगे? Delta x upon delta T. जिनको ये समझ में नहीं आता सर ये क्यों होता है, पहली और आखिरी बार एग्जाम्पल दे रहा हूं।
दस रुपए में बीस केले आते हैं। कितने केले? तो एक रुपए के लिए दस का क्या करना पड़ेगा? भाग देना पड़ेगा ना। बीस के अपॉन में क्या जाता है? दस। मतलब एक के लिए ये जो चीज होती है इसको कहाँ भेजते हैं? नीचे। आंसर कितना आया? दो रुपए। हाँ या ना? तो बताओ केले की दर पता चली कि नहीं पता चली? तो ये क्या पता चली? विस्थापन की दर। किसकी दर? मतलब कितना जल्दी जल्दी आप विस्थापन बदल रहे हो। तो आंसर एक सेकंड में कितना चल गया? Delta x upon delta t. समझ में आया? डेल्टा एक्स अपॉन डेल्टा विस्थापन बटे समय, विस्थापन बटे एकांक समय में तय किए गए विस्थापन को, एकांक समय में या एक सेकंड में चले गए विस्थापन को ही हम बोलते हैं क्या? वेग। क्या बोलते हैं? वेग। तो आंसर पहला फॉर्मूला आपका बन रहा है वेग सदिश बराबर विस्थापन बटे समय अंतराल। नोट करिए, ये पहला फॉर्मूला, वेग बराबर विस्थापन बटे समय अंतराल, वेग इक्वल टू विस्थापन बटे समय अंतराल। तो वेग की परिभाषा लिख लें, विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग बोलते हैं। वेग की परिभाषा है विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग बोलते हैं। विस्थापन कितनी जल्दी जल्दी बदल रहा है उसको वेग बोलते हैं। इसकी कैसी राशि? सदिश राशि है। इकाई क्या बन गई? मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड, क्योंकि विस्थापन किसमें नापेंगे? मीटर में, और समय किसमें नापेंगे? सेकंड में, तो इकाई बन गई इसकी मीटर प्रति सेकंड। बोलो बच्चों, यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक क्लियर है? तो भैया वेग की दिशा किस पे निर्भर कर रही है? विस्थापन की दिशा पे। तो एक पॉइंट बना सकते हो, कोई बोले वेग की दिशा क्या होती है, तो लिख लो वेग की दिशा बराबर विस्थापन की दिशा, बराबर विस्थापन की दिशा, बराबर विस्थापन की दिशा। एक पॉइंट बना सकते हो, वेग की दिशा बराबर विस्थापन की दिशा। ये पॉइंट तो बहुत छोटा है मगर इसका महत्व कितना है आगे आने वाले एग्जाम्पल में समझेंगे। वेग की दिशा बराबर विस्थापन की दिशा। मैंने ये नहीं लिखा वेग की दिशा बराबर चलने की दिशा, मैंने क्या लिखा? वेग की दिशा बराबर विस्थापन की दिशा। मैं चला, फिर मुड़ा, ये आ गया, आ गया, आगे गया, पीछे आया। मैं तुमसे बोलूँगा मेरे वेग की दिशा बताओ, मेरे वेग की बताओ, उस तरफ है या इस तरफ है, क्योंकि दो तरफ चला हूँ मैं, या तो इधर चला हूँ या मैं इधर चला हूँ। कौन सी गति है? एक विमी गति। कहाँ है? एक विमी गति। कौन सी गति है? एक विमी गति है कि नहीं है? क्योंकि एक ही रास्ते में तो चला हूँ आगे पीछे, इसको दो विमी नहीं माना जाता है, ये एक विमी ही है, है ना? बताया था ना कल। तो बताओ, अब मैं आगे भी गया, फिर मैं रुका, फिर मैं पीछे भी आया, मेरा वेग फाइनली है कहाँ, आगे या पीछे? आओ देखते हैं। कोई भी, हाँ बताओ, वेग जीरो है। क्या मैं चला कहाँ से था? मैं यहाँ से गया था, यहाँ से चला था और वहीं लौट के आ गया। हाँ बिल्कुल सही, मैं वहीं लौट करके आया हूँ, तो मेरा वेग कितना है? देखते हैं डायग्राम से, आए देखते हैं। भाई मैंने, ये है मेरा मूल बिंदु, ये क्या है बेटा मेरा? कल्लू का ठेला, कल्लू का ठेला बेटा, ये है मूल बिंदु। मूल बिंदु की पोजीशन का मैंने नाम दे दिया एक्स जीरो बराबर कितना, मूल बिंदु है, हाँ या ना? ये है मान लो कल्लू का ठेला, ये टेबल जो रखी हुई है, हाँ या ना? मगर मैं चल रहा हूँ ये कल्लू के ठेले के आगे से, हाँ या ना? शर्मा दूध डेयरी, समझ गए? दुकान एक पड़ती है यहाँ पे, ठीक है ना? मैंने वहाँ से चलना शुरू किया, ठीक है भैया। अब मैं चलना शुरू कर रहा हूँ कहाँ से? ये है x equal to zero पे। कहाँ पे बेटा? x equal to zero पे है। मैं चलना शुरू कर रहा हूँ x equal to to पे, x equal to to पे, मतलब प्रारंभिक स्थिति मेरे चलने की कहाँ पे है? टू पे है। कहाँ से है? टू पे है। मैं टू से चला, x equal to to, ये गया थ्री फोर फाइव, समझ गए? और मैं पहुँच गया diamond school x equal to five पे। कहाँ पहुँच गया? थ्री फोर फाइव सिक्स ले लो बेटा, x equal to six, बोलो सही है? एक्स इक्वल टू सिक्स चला गया। अब मैं बोलूँगा पहले, ठीक है चला गया। अब पहले यहाँ तक का विस्थापन निकाल लो, यहाँ तक का पहले विस्थापन, डेल्टा एक्स बराबर x final minus x initial, x final minus x initial, बोलो हाँ। चलो भैया एक्स फाइनल बोलो कितना है? छह। एक्स इनिशियल कितना है? कितना है? दो। कितना है? दो। भैया चले कहाँ से थे? वहाँ से थे ना, बोलो हाँ या ना? कल्लू का ठेला तो रेफरेंस है ना, जीरो से थोड़ा ना है। कल्लू के ठेले से चलते तो जीरो होता। चले कहाँ से थे? दो से। बोलो आंसर कितना आया? चार प्लस में है कि माइनस में है? अरे क्या दिख रहा है? कौन सा चिन्ह लगा है यहाँ?
ठीक गजब कर रहे हो यार, हाँ? अरे प्लस है मतलब कोई चिन्ह नहीं, मतलब क्या है? प्लस। क्या लगा है? प्लस मतलब दाएँ, माइनस मतलब बाएँ। मतलब पहला विस्थापन किस तरफ है? दाईं तरफ है। किस तरफ है? दाईं तरफ है। बोलो हाँ या ना? अब वापस आते हैं, कहां आते हैं? वापस आते हैं। मेरा क्वेश्चन एक्चुअली कल्लू के ठेले तक जाने का था। कहां तक का था? ठीक है ना, मगर अब पहले कल्लू के ठेले नहीं चलते, पलते हैं पहले अपन दूध डेयरी आते हैं। चलो आ जाओ भाई, अगला स्टेप है, अगली यात्रा। चल के यहां पहले वहां चले गए, यहां से यहां, बोलो हाँ। अब लौट करके वापस आ गए, आ गए, बोलो हाँ। अब दूसरे पार्ट का विस्थापन देखो, दूसरे पार्ट का पहले अलग अलग विस्थापन देखते हैं। ये पहला देख लिया, अब दूसरे पार्ट का विस्थापन डेल्टा एक्स सेकेंड केस, ये कौन सा केस? फर्स्ट केस। ये था जाना, ये क्या है? आना। फिर वही एक्स फाइनल माइनस एक्स, बोलो भैया फाइनल क्या है? टू, क्या है? टू। इनिशियल क्या है? सिक्स। बोलो आंसर कितना? माइनस फोर। ये माइनस जो चमक रहा है ये सदिश को बता रहा है। किसको बता रहा है? मतलब माइनस मतलब बाएं, माइनस मतलब बाएं। समझ में आया? ये माइनस साइन बोध करा रहा है, सदिश का बोध करा रहा है। माइनस मतलब बाएं, मतलब चार गए थे आगे तो प्लस आया था मतलब दाएं, चार पीछे आए माइनस आया है मतलब बाएं। आ गया समझ में? अब निकालते हैं कुल विस्थापन। क्या निकालते हैं? कुल विस्थापन निकालते हैं। चले यहां से और यहां से वापस आ गए। चलिए कुल विस्थापन, कुल विस्थापन को लिखूंगा हिंदी में, कुल विस्थापन बराबर एक्स फाइनल डेल्टा एक्स पूरे के लिए। किसके लिए? एग्जाम में आपको पूरे के लिए आएगा, समझ में आ रहा है? पूरे के लिए कुल विस्थापन। बेटा बोलो अंतिम स्थिति क्या है? बोलो अंतिम स्थिति क्या है? दो। प्रारंभिक स्थिति क्या थी? अरे जहां से चले वहीं तो पहुंच गए, है ना। बोलो कुल विस्थापन कितना? जीरो। कुल विस्थापन जीरो। आया समझ में? चले वापस लौट करके आ गए, कुल विस्थापन कितना हो गया? जीरो। अब कोई बोले कि यहां से लेकर के यहां तक जाने में आप अपना वेग बताइए, क्या बताइए? वेग। तो वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय। बोलो विस्थापन कितना आया, समय कितना रहे, एक घंटे दो घंटे, जीरो के नीचे कुछ भी आएगा बजेगा स्वाहा। समझ में आया ना? जीरो के नीचे कुछ भी आएगा आंसर कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। हो जाएगा नहीं होगा? तो आंसर वेग कितना हो गया? जीरो। अब देखो अगला क्वेश्चन, चले, ये पहला क्वेश्चन था, ये एक सिचुएशन हो गई समाप्त। बोलो क्लियर है सबको कि नहीं है? अब दूसरी सिचुएशन पे बात करो बेटा। चले शर्मा डेयरी से गए आगे और वापस आए तो कल्लू के ठेले तक। कहां तक आए?
बोलो हाँ या ना। अब बताना है विस्थापन कितना है और वेग कितना है। समझ में आया? और ये सब प्रोसेस में समय भी दे दिया मैंने तुमको 10 सेकेंड का। कितने का सेकेंड? 10 सेकेंड। मतलब टोटल लगने वाला समय मैंने पहले लिख दिया, फिर मिटा दिया मैंने इसको। ठीक है, हाँ सही है। टोटल समय डेल्टा टी बराबर कितने सेकेंड बेटा? 10 सेकेंड। कितना समय लगा इसमें? अब आपको बताना है कि पहले विस्थापन कितना है। लो भैया विस्थापन कहां? शर्मा के यहां से कल्लू के ठेले तक। चलो पूरा निकालते हैं। डेल्टा एक्स बराबर final position minus initial position. बोलो फाइनल पोजीशन क्या है, इनिशियल पोजीशन क्या थी, आंसर कितना? मतलब विस्थापन की दिशा दाएं है कि बाएं है? विस्थापन की दिशा क्या है? बाएं। महसूस करो इस बात को, जब आगे गए और लौट के यहां तक टोटल आए तो यहां का विस्थापन क्या हो गया? जीरो। हाँ या ना? जहां से चले थे वहीं तक लौट के आ गए, बोलो हाँ। अब अतिरिक्त कितना पार्ट जुड़ा? इतना ही तो जुड़ा ना। तो ये जो है ये पीछे वाला ये विस्थापन में जुड़ गया, हाँ या ना? इसलिए नेट विस्थापन किधर की ओर है? पीछे की ओर। जो कुल विस्थापन है वो पीछे की ओर है। तो x बराबर डेल्टा एक्स इक्वल टू कितना हो गया? माइनस टू। हाँ या ना? मैं क्या कह रहा था, चलने की दिशा से वेग की दिशा का अंदाजा ना लगाइए, क्योंकि वेग की दिशा विस्थापन की दिशा होती है। तो यहां से चले, देखना टाइल्स को, टाइल्स नंबर दो पे खड़ा हूं, किस पे खड़ा हूं? तीन पे। किस पे खड़ा हूं? तीन पे। चला गया, बोलो वेग की दिशा कहां होगी, दाएं या बाएं? हाँ समझ में आया, इस तरफ होगी, इस तरफ होगी। होगी कि नहीं होगी? होगी कि नहीं होगी? तुम्हारे बाएं हाथ इस तरफ आएगा ना, तो वेग की दिशा क्या होगी? बाएं, क्योंकि मेरा नेट विस्थापन वहां है। तो ये थी चलने की दिशा और ये थी विस्थापन की दिशा, और विस्थापन की दिशा में ही वेग जाएगा बच्चों। तो आइए देखते हैं, 10 सेकेंड लगा है। आंसर वेग v बराबर, v बराबर विस्थापन बटे बेटा कितना समय, विस्थापन कितना माइनस टू, समय कितना 10 सेकेंड, माइनस टू क्या मीटर, 10 क्या सेकेंड, काट दो बेटा कितना हो गया zero, one by one by five, one by five minus का one by five metre per second, one by five मतलब zero point two, one by five मतलब जीरो पॉइंट टू। भाई पांच में एक का भाग दो, पांच में एक, एक में पांच का भाग दे दो, एक में काय का भाग, पांच का भाग दे दो, दशमलव आएगा, जीरो उतरेगा, बोलो हाँ, और पांच दूने दस आया ना answer minus zero point two metre per second. घर में पहुंचते ही मेरे जैसा कोई व्यक्ति मिल गया, मैंने बोला क्यों कितने वेग से आए हो, तो बोलोगे minus zero point two metre प्रति सेकंड, हाँ या ना?
दूसरा जो आदमी फिजिक्स नहीं पढ़ा है वो बोला माइनस लगा है वेग में, कैसा घन चक्कर आदमी है, माइनस लगा रहा है। तो बताओ माइनस वेग में लगाना सही है कि गलत है? सही है। अरे भैया माइनस मतलब हम दिशा का बोध करा रहे हैं कि जहां से चले थे उसके पीछे पहुंचे होंगे, हाँ या ना? क्योंकि कुल विस्थापन क्या है? ऋणात्मक। क्या है? ऋणात्मक। समझ में आया? बोलो बन जाएगा। तो इस तरीके से वेग वाले क्वेश्चन करोगे, वेग बराबर विस्थापन बटे समय अंतराल, विस्थापन बटे। तो मेरे एक सवाल का जवाब दो, क्या वेग की दिशा, क्या वेग की दिशा चलने की दिशा ही होती है? क्या वेग की दिशा चलने की दिशा होती है? तो फिर क्या होती है? विस्थापन की दिशा। वेग की दिशा किसकी दिशा होती है? विस्थापन की दिशा। समझ में आया? तो कोई कार इस तरफ जा रही है फिर वापस आ रही है, तो अंदाज देख के ना सोच लेना कि वो कार इस तरफ जाएगी, उसका वेग वहां बनेगा। उसको सॉल्व करना और देखना कि कुल विस्थापन कहां हुआ है, वहां आएगा। बोलो आ गया समझ में? तो ये था वेग। क्या था ये? अब आप बात करते हैं चाल की। किसकी बात करते हैं? चाल की। एक है वेग और एक है चाल। आइए एक एग्जाम्पल से समझेंगे कि चाल क्या होती है। बेटा इसको आप लोग वीडियो से नोट कर लेना, कर लोगे ना? ठीक है, समय मत खराब करो, इसको वीडियो से चला करके नोट कर लीजिएगा, ये आ जाएगा। अब भैया वेग हो गया, अब बात करते हैं चाल की। किसी को कोई दिक्कत हो तुरंत बोल देना, ठीक है ना? चलो भाई देखो चाल, तो वेग बराबर हुआ विस्थापन में परिवर्तन की दर, की दर, विस्थापन में परिवर्तन की दर। कितना जल्दी जल्दी विस्थापन बदल रहा है। दर मतलब बदलने की रफ्तार, दर मतलब बदलने की रफ्तार। भाई साहब बड़ा जल्दी रेट बढ़ रहा है इस समय, इस समय सभी चीजों का रेट बड़ा जल्दी बढ़ रहा है, क्योंकि चीजों के रेट की दर ज्यादा है, चीजों के भाव बदलने की दर ज्यादा है। अगर आपका विस्थापन जल्दी जल्दी बदले मतलब वेग ज्यादा है, तो वेग बराबर विस्थापन में बदलने की दर मतलब ऊपर विस्थापन और नीचे कितना समय, क्योंकि जहां भी दर की बात होगी वहां समय नीचे आएगा, क्योंकि दर यानी रफ्तार, दर यानी कि रफ्तार हमेशा समय के साथ नापी जाती है। किसके साथ नापी जाती है? समय के साथ नापी जाती है। उसी को बोलते हैं सामान्य भाषा में भाव। क्या बोलते हैं? आप भी कहते हैं आजकल तुम्हारे भाव बहुत बढ़ गए हैं गुरु, है ना? आजकल तुम्हारे भाव बहुत बढ़ गए हैं।
तो सामने वाले को पूछना चाहिए, भाई साहब काय के सापेक्ष में? मैं हूँगा, मैं पूछूँगा, भाई साहब किसके सापेक्ष में? जवाब आपकी तरफ से आना चाहिए, समय के सापेक्ष में। किसके सापेक्ष में? समय के सापेक्ष में। समझ में आया ना? जैसे जैसे टाइम गुजरा है तुम्हारे भाव बढ़ गए हैं। चलो कम बैक। तो विस्थापन में परिवर्तन की दर होता है वेग। अब आ रहा है भाई साहब चाल। चाल समझने के लिए ये समझ लो, चाल बराबर होता है दूरी में परिवर्तन की दर, दूरी में परिवर्तन की दर। समझ में आया? ये लगाओ डेल्टा एक्स, क्या लगाओ? डेल्टा एक्स, दूरी में परिवर्तन की दर। तो दूरी में परिवर्तन की दर के लिए आप सीधे लगा दो delta x upon delta T, परंतु ये सदिश मत लगाना, सदिश नहीं लगाना, क्योंकि सदिश लगाओगे तो वो विस्थापन बन जाएगा, और सदिश नहीं लगाओगे तो क्या बन जाएगा? दूरी, चाल बन जाए, दूरी बनेगा। देखो दूसरा चीज, ये लिखो एस अपॉन डेल्टा टी, क्या लिखोगे? एस अपॉन डेल्टा टी, मगर यहां पर क्या लिखोगे? ओनली एस, क्या लिखोगे? Only S upon delta T, जिसको बोलते हैं दूरी बटे समय, यानी कि चाल। अब आपके सामने एक प्रश्न है कि सर विस्थापन बताया था आपने ऊपर, तो विस्थापन मैंने वेग के लिए बताया था, अब ये दूरी क्या है सर? विस्थापन और दूरी में अंतर क्या है? मैंने बताया था विस्थापन मतलब अंतिम माइनस प्रारंभिक, अंतिम माइनस, और दूरी मतलब रास्ते की लंबाई, दूरी मतलब बस, दूरी मतलब रास्ते की लंबाई। अमन का विद्यालय ये है, घर ये है, और विद्यालय ये दिखाई दे रहा है। ये अमन का घर है, होम, और ये विद्यालय है यानी स्कूल। अमन चाहे तो सीधे रास्ते से विद्यालय जा सकता है, हाँ या ना? ये इसकी प्रारंभिक स्थिति x1 और ये अंतिम स्थिति x2। अमन अपने घर से विद्यालय चलता है तो यहां से लेके यहां तक का विस्थापन डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स बराबर इक्वल टू हो गया x2 two minus x one. कितने मीटर का आता है? चार मीटर का। कितने मीटर का? परंतु अमन ऐसा नहीं करता है। अमन अपने दोस्त के यहां जाता है, उस दोस्त को लेता है, साइकिल में बैठालता है, फिर बॉम्बे होटल घुमाते हुए, नाश्ता करते हुए, है ना, स्कूल के दूसरे हिस्से में बने हुए ग्राउंड में जा करके फिर वहां चक्कर लगा करके एक तरीके से स्कूल आता है। ये देखिए अमन इतनी बड़ी प्रोसेस करता है क्योंकि स्कूल दस बजे है और वो घर से कितने बजे निकलता है? आठ बजे। कितने बजे? आठ बजे। समझ में आया? लंबी प्रोसेस करता है अमन। ये सब पूरा अपना दोस्तों वगैरह को लेकर के घूमते घुमाते ऐसे जाते आता है। ये देखिए बोलिए हाँ। अब यहाँ पर देखिए, एक है सीधा रास्ता, point to point, point to, अगर आप पॉइंट टू पॉइंट रास्ते को मिला दें तो वो बनता है विस्थापन। क्या बनता है? विस्थापन। मतलब मैंने बता ही दिया, अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति। समझ में आया? और ये है रास्ता, ये क्या है? रास्ता। तो रास्ते की लंबाई नापना है तो क्या करो, एक धागा ले लो, हाँ या ना, एक धागा ले लो और अमन जहां जहां जा रहा है वहां वहां वो धागा वैसे छोड़ते जाओ, हाँ या ना। रास्ता बन गया नहीं बना अमन का? और बाद में उस धागे को पूरा ले लो और उसको नाप लो, तो वो धागा क्या आ गया? दूरी। क्या आ गया? दूरी। तो भैया विस्थापन मतलब होता है अंतिम स्थिति माइनस, मगर दूरी बराबर होता है रास्ते की लंबाई या पथ की लंबाई, पथ की लंबाई। जब मंजिल चाहिए है तो विस्थापन फॉलो करो, मंजिल चाहिए है तो फॉलो करो सीधे, जैसे एरोप्लेन जहां से उठता है सीधे वहां जाता है, हाँ या ना। मगर रोड का ट्रैक यहां वहां घूमते हुए शहर के अंदर से, गांव के अंदर से जाता है कि नहीं जाता है, हाँ या ना। जो लोग अपने दूसरे शहर में रहते होंगे वो जानते होंगे। एक बार मैं बैठ गया बस में, है ना, मैं, मेरे को लगा मेरे को 60 किलोमीटर दूर जाना था, मेरे को लगा ये बस मुझे एक घंटे में छोड़ देगी, हाईवे रूट है। वो बस चालू हुई, 10 मिनट बाद एक गांव में घुसी, फिर सवारी भरी, पुरानी उतरी, फिर अगले गांव में, ऐसे करके उस बस ने 8 गांव कवर करे। कितने गांव कवर करे? 8 गांव। पता नहीं कौन कौन से रास्ते से अंदर ले जाएं, बाहर ले जाएं। 8 गांव कवर करने के बाद 3.5 घंटे में उसने मुझे छोड़ा जहां मुझे जाना था। 1 घंटे की जगह कितना घंटे लिए? मतलब उसने डायरेक्टली विस्थापन फॉलो नहीं किया, उसने अलग-अलग रास्ता ट्रेवल किया, हाँ या ना। मतलब विस्थापन एक, दूरियां अनेक, हाँ या ना। विस्थापन एक है और दूरियां, रास्ते अनेक हैं और मंजिल एक है, क्योंकि मंजिल का कनेक्शन किससे जुड़ा है? विस्थापन से। किससे जुड़ा है? विस्थापन से। समझ में आया ना? अब जिसका रास्ता जितना लंबा होगा उसकी दूरी उतनी ज्यादा बढ़ेगी, और जिसका रास्ता जितना छोटा होगा उसकी दूरी उतनी छोटी होगी। बोलो हाँ या ना? हमारे पेरेंट्स को मतलब होता है रिजल्ट से, बोलो हाँ। उनको रास्ते से मतलब नहीं है, उनको मतलब है रिजल्ट से कि बाद में रिजल्ट कितना आया, तुमने अकल से लाया, नकल से लाया, कैसे लाया, हमको इससे मतलब नहीं है, हमको तो फाइनल मार्कशीट से मतलब है। क्यों भैया, होता है कि नहीं होता है? तो वो सीधे विस्थापन की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? स्कूल का पहला दिन और स्कूल का आखिरी दिन।
ठीक है ना? स्कूल की एंट्री वाला दिन और रिज़ल्ट वाला दिन, ठीक है ना? फिर तय होगा कि उनके हाथ में क्या है है ना? पुरस्कार है या लाठी है, ठीक है ना? भैया ये देखिए अब इसके बाद, और ये है रास्ता, समझ में आ गया ना? तो भैया कुल मिलाकर के दूरी में परिवर्तन, या दूरी में परिवर्तन कह लो, या चली गई दूरी कह लो, या रास्ते की लंबाई कह लो, और नीचे कितना? समय अंतराल या लगने वाला समय। बोलो आ गया समझ में? अब आओ भैया एक एग्जाम्पल से देखते हैं कि कैसे हम निकालेंगे, किस तरीके से हम सॉल्व करते हैं। एक एग्जाम्पल उठा लेते हैं। अमन वृत्ताकार पथ पर चलता है। अमन किस पथ पर चलता है? वृत्ताकार पथ पे। एक क्वेश्चन हो जाए। और चाल बराबर दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी बटे समय, ठीक है ना। अमन एक वृत्ताकार पथ पर चलता है, ये चला अमन, ए फॉर अमन ने चलना शुरू हुआ, और अमन 60 अंश का कोण बनाता है। कितने अंश का? 60 अंश का कोण बनाते हुए अमन वृत्ताकार पथ की त्रिज्या है बेटा 7 मीटर। कितने मीटर? 7 मीटर की त्रिज्या वाले वृत्ताकार पथ पे अमन चलता है और 60 डिग्री का कोण बनाते हुए किस बिंदु पर पहुँचता है? बी पर। किस पर पहुँचता है? बी पर। और बिंदु ए से बिंदु बी तक पहुँचने में इसको लगने वाला जो समय है, ठीक है ना, इसको जो लगने वाला समय है, इसको एक काम कर लेते हैं, मान लेते हैं इसको लगता है 7 सेकेंड। कितने सेकेंड? 7 सेकेंड। बोलो क्लियर हुआ? एक काम करो, <clears throat> ठीक है, इसको मान लो 7 सेकेंड लगता है। क्लियर है? 7 मीटर और 7 सेकेंड। त्रिज्या बढ़ा देता हूं आपके लिए, नहीं तो आप कहोगे सर ने इसको भी साथ ले लिया, इसको भी साथ ले लिया, कोई ना कोई पंगा है। ये ले भैया 14 मीटर। क्या हो गया? ये त्रिज्या कितने की? 14 मीटर की। और कितना समय लगा ए से बी तक पहुंचने में? 7 सेकेंड। बोलो आया समझ में ना? आपको क्या क्या निकालना है? ये बिंदु ए है, ये बिंदु बी है, आपको काफी सारी चीजें निकालनी है। पहली चीज आपको निकालनी है विस्थापन। क्या निकालना है? विस्थापन। दूसरी चीज निकालनी है आपको दूरी। क्या निकालनी है? दूरी। तीसरी चीज आपको निकालनी है वेग। क्या निकालनी है? विस्थापन, दूरी, वेग, ठीक है ना। चौथी चीज आपको निकालनी है चाल। ये चारों चीजें मैंने पढ़ाई हैं, समझ में आया ना? आइए निकालते हैं। तो भैया विस्थापन, दूरी दोनों इस डायग्राम में बड़े अच्छे से क्लियर हो रही हैं। विस्थापन मतलब प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच में डायरेक्ट देखो कितनी दूरी बैठ रही है, सीधा रास्ता, क्योंकि विस्थापन बराबर अंतिम माइनस प्रारंभिक। बोलिए हाँ या ना? आया समझ में कि नहीं आया? अंतिम माइनस प्रारंभिक, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हाँ बेटा क्लियर हुआ? अंतिम माइनस प्रारंभिक।
अंतिम ये है, प्रारंभिक ये है, और पॉइंट टू पॉइंट अंतिम से लेके इसको जोड़ने वाला सदिश यही बनेगा कि नहीं बनेगा? यही सदिश है ना? तो हमें इसी सदिश की लंबाई चाहिए चाहिए ना? क्योंकि अंतिम से लेके प्रारंभिक को जोड़ने वाले सदिश की लंबाई ही क्या होती? विस्थापन। क्या होती है? विस्थापन। रास्ते अनेक, मगर मंजिल एक। तो मंजिल को जाने वाला सीधा रास्ता ही विस्थापन है। आइए निकालते हैं कितना होगा विस्थापन। बेटा ये साठ डिग्री है कि नहीं है? हाँ या ना? अच्छा ये त्रिभुज की त्रिज्या त्रिभुज की त्रिज्या कहाँ होती? वृत्त की त्रिज्या होती कि नहीं होती? ये चौदह है कि नहीं है? ये भी चौदह है कि नहीं है? क्योंकि ये त्रिज्या है तो ये भी क्या है? हाँ या ना? ये भी त्रिज्या है, ये भी क्या है? त्रिज्या है। तो ये चौदह मीटर है तो ये भी कितने मीटर है? मीटर है। क्लियर हो गया? अब आपने एक थ्योरम पढ़ी होगी। एक आपने थ्योरम पढ़ी होगी कि समान भुजाओं के सामने के आंतरिक कोण क्या होते हैं? बराबर। क्या होते हैं? बराबर होते हैं। क्लियर हो गया? समान भुजाओं के सामने के आंतरिक कोण क्या होते हैं? तो बेटा ये साठ है, इसके सामने देखो ये ये जो है, ये वाला एंगल कितना है? साठ है। ये वाला एंगल कितना है? साठ है। ये वाली भुजा और ये वाली भुजा कितनी है? चौदह है। है ना? और ये भुजाएँ और ये भुजाएँ क्या है? बराबर है कि नहीं है? तो इसके सामने का कोण ये वाला है कि नहीं है? और इस भुजा के सामने का कोण ये वाला है कि नहीं है? तो अगर ये वाला कोण x है तो ये भी कितना है? समझ में आया कि नहीं आया? ये x है तो ये भी कितना है? X है। अब ये पता करना है कि ये कितना है। समझ में आया ना? ये पता करना है कि ये भी कितना है। क्लियर हो गया? आओ देखते हैं बेटा। ये x है, ये x है, ये कितना है? साठ है। आपने पढ़ा होगा एंगल सम प्रॉपर्टी, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? 180। तो भैया x plus x plus साठ बराबर कितना? तो 2x बराबर 180 माइनस साठ कितना? 120, यानी x बराबर कितने डिग्री? 60 डिग्री। अरे वाह, मतलब ये भी कितने डिग्री है, ये भी कितने डिग्री है? 60 60 60, मतलब कौन सा त्रिभुज? समबाहु। हाँ या ना? और समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएं क्या होती हैं? बराबर होती हैं। तो ये चौदह है, ये चौदह है, तो ये भी कितना हुआ? चौदह मीटर। मतलब पहला आ गया विस्थापन बराबर कितने मीटर? चौदह मीटर। हाँ या ना? अब मैंने दिशा नहीं लिखी है बेटा, इसमें बनाई तो इसमें है मगर इसमें दिशा नहीं लिखी है। तो ये विस्थापन तो है, मगर विस्थापन में सदिश राशि में दो चीजें होती हैं, एक दिशा और एक परिमाण। कितना चले? परिमाण। कहां चले? दिशा। कहां चले गुरु? क्या है? दिशा। बस सर यहीं चले। कितना चले? दो किलोमीटर, ये परिमाण है। कहां चले? ये दिशा है। तो मैं ये तो बता रहा हूं कि कितना चले है इसमें उत्तर में, मगर कहां चले बता नहीं रहा हूं, मतलब मेरा उत्तर अपूर्ण है।
आंसर है चौदह मीटर। तो ये क्या है? विस्थापन का परिमाण है। क्या है विस्थापन का? और नब्बे परसेंट आपसे दिशाएँ नहीं पूछी जाएँगी, आपसे परिमाण ही पूछा जाएगा। क्या पूछा जाएगा? परिमाण ही पूछा जाएगा। समझ में आया? चलो भैया आगे आ जाओ। दूरी क्या निकालेंगे? आइए भैया दूरी निकालते हैं। दूरी मतलब रास्ते की लंबाई। रास्ता तो ये था चलने का, बोलो हाँ या ना, था कि नहीं था? दसवीं क्लास में एक फॉर्मूला पढ़ा था, चाप की लंबाई, याद आया? चाप की लंबाई, समझ में आया ना? चाप की लंबाई, और चाप की लंबाई का सूत्र था टू पाई आर गुणे थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी। दसवीं क्लास पढ़ के आए हो, टू पाई आर गुणे थीटा बटे कितना? थ्री सिक्सटी, याद है? टू पाई आर गुणे थीटा बटे थ्री सिक्सटी। तो भैया ये अपना चाप है कि नहीं है? दूरी यही होगी कि नहीं होगी? क्योंकि रास्ता तो ये है, बोलो हाँ यही रास्ता है ना। तो ये हो गई भैया दूरी निकालना है अपन को। तो टू यानी टू, पाई मतलब बाईस बटे आर मतलब कितना त्रिज्या चौदह, बोलो हाँ। थीटा कितने डिग्री अपॉन कितना तीन सौ साठ, सात से कितने बार? दो बार, हाँ या ना। और ये कितने बार बेटा? छह बार, बोलो हाँ। दो से कितने बार ये आ गया समझ में ना? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बाईस गुणे दो कितना? चवालीस, और ऊपर चवालीस और नीचे कितना? तीन, भाग दे दो बेटा, चवालीस बटे तीन मीटर उत्तर आएगा आंसर, चवालीस बटे तीन मीटर। चलो सॉल्व कर लेते हैं। देख लो भैया ये चवालीस है, ये तीन है, ग्यारह तिया तैतीस, तीन एकम तीन हो गया, एक चार है ना, कितना आ गया? चौदह ती बयालीस, और कितना आया? दो, कितना आया? दशमलव लगाओ, जीरो लाओ, तीन छंगे अठारह, कितना आ गया? अठारह, फिर दो बचेगा, कहानी चलती रहेगी। आंसर चौदह दशमलव छह मीटर, बोलो हाँ चौदह दशमलव छह मीटर। तो भैया दूरी कितनी आई? चौदह दशमलव छह मीटर। विस्थापन कितना था? मतलब विस्थापन हमेशा दूरी से छोटा होता है, विस्थापन हमेशा दूरी से छोटा होता है या बराबर होता है, या क्या होता है? बराबर कब होगा? जब आप सरल रेखा में चलेंगे एक ही तरफ, इसी तरफ चले, एक विमी गति में, ये ए है और ये क्या है? बी। मान लो ये 10 मीटर है तो दूरी भी 10 मीटर और विस्थापन भी 10 मीटर, तो विस्थापन दूरी से छोटा होगा या बराबर होगा। समझ में आया? तो यहां पर दूरी कितनी आ गई? चौदह दशमलव छह। बोलो आया समझ में कि नहीं आया? चलो भाई साहब बहुत बढ़िया। अब निकालना है वेग। क्या निकालना है? वेग बराबर विस्थापन बटे समय। समय मैंने बताया था सात सेकंड। कितना लगता है यहां से यहां तक चलने में? कितना समय लगता है? सात सेकंड। बोलो विस्थापन कितना है? चौदह। दूरी कित-, समय कितना है? सात। हाँ या ना? ऊपर है मीटर, नीचे है सेकंड। सात से कितने बार? दो बार। इकाई बन गई दो मीटर प्रति सेकंड। आ गया समझ में? ये आ गया वेग। क्या आ गया? वेग। अब देखो भैया चाल, चाल किस पे निर्भर करती? दूरी पे। और दूरी क्या है? रास्ता। दूरी क्या है? रास्ते की लंबाई ही दूरी है। तो चाल बराबर दूरी बटे समय। चाल कितना है बोलो? चौदह दशमलव छह दूरी, हाँ या ना? और समय कितना? सात ही तो लगेगा, हाँ या ना? समय कितना लग गया? सात, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक पहुँचने का समय कितना है? सात। तो आंसर आएगा दो दशमलव तीन के आसपास। कितना आएगा? दो दशमलव एक के आसपास। दो दशमलव एक के आसपास। बोलो यस और नो। क्लियर हो गया कि नहीं हुआ? कितना आया? अच्छा करके देखो। चलो, चौदह दशमलव छह बटे कितना? सात। सात दूनी कितना हुआ? चौदह। हाँ या ना? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हाँ, अब डेसिमल लग गया। यहाँ पे कितना आया? छह, बिल्कुल सही, दो दशमलव आठ, दो दशमलव आठ, क्योंकि यहाँ पे छह जीरो उतारेगा, हाँ या ना? और सात अठे छप्पन कितना होता है? छप्पन, बिल्कुल सही कह रहा बच्चा, दो दशमलव आठ। क्लियर हुआ? तो बताओ वेग और चाल में कौन बड़ा होगा? चाल। कौन बड़ा होगा? चाल, क्योंकि चाल का संबंध रास्ते से है और रास्ता बड़ा होता है, और वेग का संबंध किससे है? विस्थापन से है। बोलो हाँ या ना? आया समझ में ना? तो मैं एक चीज लिख रहा हूं जिससे तुमको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। यहां लिख रहा हूं, आप जानते हो कि दूरी हमेशा क्या होती है? बड़ी। दूरी हमेशा क्या होती है? बड़ी। काय से? विस्थापन से। तो दूरी विस्थापन से बड़ी या बराबर, हाँ या ना? दूरी में समय का भाग दे दो, यहां भी समय अंतराल, यहां भी समय अंतराल, दूरी बटे समय बराबर क्या? चाल। इसलिए चाल जो होती है वो हमेशा वेग से क्या होती है? बड़ी या बराबर। समझ में आया? कोई दिक्कत? नोट करिए इसको, पूरा नोट कर लीजिए। तो आज ये चाल और वेग के कंसेप्ट हमारे पूरे हो चुके हैं। कल हम पढ़ेंगे एक समान वेग और एक समान चाल, एक समान वेग और एक समान, उसके बाद असमान वेग और असमान चाल। अच्छा, मैं आपको एक बात बता दूं बेटा, आपके सिलेबस से चाल हट गया है। चाल फिर भी मैंने पढ़ा दिया तो चाल कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा टॉपिक में बड़ा नहीं है। चाल यानी रास्ते की बात करोगे और वेग यानी सीधे लक्ष्य से लेके लक्ष्य की बात करोगे, ठीक है ना। तो कल हम लोग पढ़ेंगे एक समान वेग, एक समान चाल, और फिर इसके बाद आएंगे गति के समीकरण। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।